Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 24 अगस्त से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। हजारों ख्वाब टूटते हैं तब कहीं एक सुबह होती है। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has launched an app named Aqua Bazaar to promote Indian fisheries? भारतीय मत्स्य पालन को बढ़ावा देने के लिए एक्वा बाजार नामक ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा लॉन्च किया गया ऐप है। ये केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री है और इन्होंने पुरुषोत्तम रूपाला ने राष्ट्रीय मत्स्य की विकास जो बोर्ड है इसकी नौवीं जनरल बॉडी की बैठक के दौरान मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप में online market place feature Aqua Bazaar का इन्होंने शुभारंभ किया है। इस ऐप को आईसीएआर और Central Institute of Fresh Water Aquaculture Bhubaneswar के द्वारा विकसित किया गया है, जिसे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा के द्वारा योजना के माध्यम से राष्ट्रीय मत्स्य की विकास बोर्ड हैदराबाद के द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान किया गया है। ऑनलाइन मार्केट प्लेस मत्स्य किसानों और हितधारकों को मत्स्य संस्कृति के लिए आवश्यक सेवाएं और मछली के बीज, चारा, दवाओं जैसे इनपुटों की प्राप्ति में मदद करेगा। साथ ही साथ इसमें किसानों के द्वारा बिक्री के लिए टेबल आकार की मछली को सूचीबद्ध भी किया जा सकता है। मार्केट प्लेस का उद्देश्य जलीय कृषि क्षेत्र में शामिल विभिन्न हितधारकों को आपस में जोड़ना है। टॉप 5 ऐप्स को हम रिवाइज करें। Which multinational technology company has launched Play Pass subscription for Android device users in India? तो ये जो कंपनी है ये गूगल ने इसे लॉन्च किया है। Who has launched Kalam website to support and encourage local literature? तो ये जो है ओम बिरला ने लॉन्च किया है। ये स्पीकर ऑफ लोकसभा है। Which company will launch a super app named Neo to expand the digital vision? तो ये टाटा ग्रुप के द्वारा लॉन्च किया गया है। Which state has launched a digital online library e Kitab Kosh has been launched in? तो ये जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा लॉन्च किया गया है। The police of which state or union territory has become the first police in India to introduce smart card arms license? तो ये दिल्ली पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है।
सेकंड नंबर क्वेश्चन है, where will the sixty fifth Commonwealth Parliamentary Conference 2022 be held? पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कनाडा के हैलीफैक्स के अंदर। ए इसका करेक्ट आंसर है। पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन कनाडा के हैलीफैक्स में आयोजित किया जा रहा है। 20 से 26 अगस्त के बीच होने वाले इस पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन में भारतीय सांसदों के दल का नेतृत्व लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला करेंगे और इस सम्मेलन में लोकसभा और राज्यसभा के कई सांसदों के साथ ही भारत के राज्य विधानमंडलों के 23 पीठासीन अधिकारी और 16 सचिव भी शामिल होंगे जो सीपीए के सदस्य हैं। कनाडा की हम बात करें, Canada is located in the continent of North America. इसकी कैपिटल ओटावा है। करेंसी यहाँ पे कैनेडियन डॉलर चलती है। प्राइम मिनिस्टर है Justin Trudeau. World by area which is the second largest country, तो ये कौन सी है? कनाडा है। फर्स्ट कौन सी है? तो ये रशिया है। Which is the longest border country in the world, तो ये भी कनाडा है। Which country has return the eighteen century old goddess Annapurna to India, तो ये कनाडा है। Forty ninth parallel line is between which two countries, तो ये कनाडा और अमेरिका के बीच में है। What is the name of the parliament of Canada, तो इसको पार्लियामेंट ही कहा जाता है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, who has become the first football player from India to play in the UEFA Women's Champions League 2022 held in Europe? Europe में आयोजित यूफा महिला चैंपियंस लीग 2022 में खेलने वाली भारत की पहली फुटबॉल खिलाड़ी कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मनीषा कल्याण बन गई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। भारतीय महिला फुटबॉल मनीषा कल्याण ने अपने नाम पर एक बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली है। उन्होंने अपने नए फुटबॉल क्लब अपोलो लेडीज के लिए डेब्यू करने के साथ साथ यूएफा वुमेन्स चैंपियंस लीग में खेलने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनने का भी तमगा इन्होंने हासिल कर लिया है। भारतीय फुटबॉल के इतिहास में मनीषा केवल चौथी महिला खिलाड़ी है जिन्हें विदेशी क्लब ने साइन किया है। मनीषा ने हाल ही में A I F F women's footballer of the year 2021-22 award भी जीता है। उन्होंने पिछले सीजन में राष्ट्रीय टीम और अपने क्लब गोकुलम केरला के लिए दमदार परफॉर्मेंस भी दी है।
फुटबॉल रिलेटेड क्वेश्चंस को हम रिवाइज करें। Where will the football tournament FIFA World Cup 2026 be held? तो ये होने वाला है अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा के अंदर। Who has won the title of Indian Super League 2021-22? तो ये जीता है हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने। Football tournament AFC Women's Asia, which country's team has won the title of cup 2022? तो ये जो है ये चाइना ने जीता है। Which country will host the football tournament FIFA Under 17 Women's World Cup 2022? तो ये होस्ट करने वाला है India. Where will the football tournament FIFA E Nations Cup 2022 be organized? तो ये होने वाला है कोपेनहेगन, डेनमार्क के अंदर। फोर नंबर क्वेश्चन है, Who has become the new chairman of Assam Police Service Commission? Assam लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं भारत भूषण देव चौधरी बन गए हैं। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। असम सरकार ने जो वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर है भारत भूषण देव चौधरी, इनको असम लोक सेवा आयोग एपीएससी का अगला अध्यक्ष नियुक्त किया है। कार्मिक विभाग के प्रधान सचिव नीरज वर्मा के द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार माध्यमिक शिक्षा विभाग के सचिव चौधरी को कार्यभार संभालने की तिथि से एपीएससी अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है। इस साल जून में एपीएससी के पूर्व अध्यक्ष राजीव कुमार बोरा का कार्यकाल समाप्त होने के बाद ये पद खाली हो गया था और आयोग के सदस्य अंजता नाथ तब से अध्यक्ष के कर्तव्यों का पालन कर रहे थे। एपीएससी की बात करें असम पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1937 को और इसका हेडक्वार्टर जो है ये गुवाहाटी असम के अंदर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, bilateral military exercise Ulchi Freedom Shield 2022 is held between which two countries? द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास उल्ची फ्रीडम शील्ड 2022 किन दो देशों के बीच में आयोजित हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में आयोजित हुई है। अमेरिका और साउथ कोरिया के बीच में। डी इसका करेक्ट आंसर है। द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास उल्ची फ्रीडम शील्ड 2022 अमेरिका और दक्षिण कोरिया की सेना के बीच में आयोजित हुआ है और ये अमेरिका और दक्षिण कोरिया के सब बीच सबसे बड़ा ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है। उद्देश्य इसका है, इस सैन्य अभ्यास का जो उद्देश्य है ये चिप कारखानों और आपूर्ति श्रृंखलाओं जैसे प्रमुख सुविधाओं पर साइबर खतरों से निपटने के साथ-साथ युद्ध के बदलते तरीकों के अनुरूप तैयारियों में सुधार करना है।
टॉप फाइव मिलिट्री एक्सरसाइजेज को हम रिवाइज करें। Urdhva Shakti bilateral exercise 2022 between Indian Air Force and Air Force of which country? तो ये इंडियन एयरफोर्स और मलेशिया की एयरफोर्स के बीच में हुई है। Joint military exercise named Vajra Prahar 2022 between India and joint special force of which country? तो ये अमेरिका और इंडिया के बीच में होती है। Military exercise named A I Nazar four between India and the army of which country? तो जो ए आई नजा है फोर जो है ओमान और इंडिया की आर्मी के बीच में होता है। Bilateral military exercise ex Winbax 2022 India and which countries army? तो ये इंडिया और वियतनाम की आर्मी के बीच में हुआ है। Maritime partnership exercise MPX between India and which countries navy? तो जो एमपीएक्स है ये इंडिया और जापान की नेवी के बीच में हुआ है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, where has India's first indigenously developed hydrogen fuel cell bus launched? Bharat की पहली स्वदेशी रूप से विकसित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहां पर किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये पुणे महाराष्ट्र के अंदर किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने हाल ही में पुणे में केपीआईटी सीएसआईआर के द्वारा विकसित भारत की पहली सही मायने में स्वदेशी रूप से विकसित हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस को लॉन्च किया है। लंबी दूरी के मार्गों पर चलने वाली डीजल बस की तुलना में इस बस में शून्य उत्सर्जन होता है और डीजल बस आमतौर पर सालाना 100 टन जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका उत्सर्जन करती है। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन के संदर्भ में भारत में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन का लगभग 12 से 14 परसेंट डीजल से चलने वाले भारी वाहनों से आता है। हाइड्रोजन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी के अंदर विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में एक रासायनिक प्रतिक्रिया की जाती है और ये पेट्रोल या गैस जैसे पारंपरिक जीवाश्म ईंधन का उपयोग नहीं करती है। अपने सही अर्थों में एक ईंधन सेल स्टेक उन बैटरियों को संदर्भित करता है जो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती है, जिन्हें स्टोर करने के लिए अधिक स्थान की आवश्यकता नहीं होती है। प्रधानमंत्री मोदी की हाइड्रोजन दृष्टि भारत के लिए आत्मनिर्भर और सुलभ स्वच्छ ऊर्जा सुनिश्चित करने के साथ साथ जलवायु परिवर्तन के लक्ष्यों को पूरा करने की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण कदम है। ग्रीन हाइड्रोजन एक उत्कृष्ट स्वच्छ ऊर्जा वेक्टर है जो रिफाइनिंग उद्योग, उर्वरक उद्योग, इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग और भारी वाणिज्यिक परिवहन क्षेत्र को कार्बन मुक्त करने में पूरी तरह सक्षम है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, the name of Chandigarh International Airport has been change to what? Chandigarh अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये कर दिया गया है शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से। डी इसका करेक्ट आंसर है। चंडीगढ़ का अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अब शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम से जाना जाएगा। हवाई अड्डे के नाम को बदलने को लेकर हरियाणा और पंजाब सरकार के बीच में सहमति बन गई है। शुरू से ही हवाई अड्डे के नाम को शहीद भगत सिंह के नाम पर किए जाने का लेकर चर्चा होती रही थी, जिस पर अब मुहर लग गई है। साल 2015 में पीएम नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ के जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे है इसका इन्होंने उद्घाटन किया था। चलिए टॉप फाइव नेम्स चेंज की हम बात करें। New name of Navi Mumbai airport Maharashtra, तो इसका नया नाम है DB Patil international airport. New name of Chenani Nashri tunnel of Jammu and Kashmir, तो इसका नाम कर दिया गया है Shyama Prasad Mukherjee tunnel. Kurnool airport of Andhra Pradesh new name, तो इसका नाम कर दिया गया है Uyyalawada Narasimha Reddy airport. The new name of the airline company Go Air, तो इसका नाम गो फर्स्ट कर दिया गया है। The new name of Chhatrapati Shivaji international airport, तो इसका नाम छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। एट नंबर क्वेश्चन है, which state Mithila makhana has been given GI tag by the central government. केंद्र सरकार के द्वारा किस राज्य के मिथिला मखाना को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है बिहार के मिथिला मखाना को ये जीआई टैग मिला है। बिहार के मिथिला में एक कहावत मशहूर है, पग पग पोखरी माछ मखान। केंद्र सरकार ने मिथिला के मखाना को जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दे दिया है। इससे मखाना उत्पादकों को अब उनके उत्पाद का और भी बेहतर दाम मिल पाएगा। मिथिला के मखाने अपने स्वाद, पोषक तत्व और प्राकृतिक रूप से उगाए जाने के लिए प्रख्यात है। भारत के 90% मखानों का उत्पादन यहीं से होता है। इससे पहले बिहार की मधुबनी पेंटिंग, करतनी चावल, मगही पान, सिलाव का खाजा, मुजफ्फरपुर की शाही लीची, भागलपुर के जरदालू आम को जीआई टैग दिया जा चुका है। व्हाट इज जीआई टैग की हम बात करें, जीआई टैग यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग, ये एक प्रकार का लेबल होता है जिसमें किसी भी उत्पाद को विशेष भौगोलिक पहचान दी जाती है। ऐसा उत्पाद जिसकी विशेषता या फिर प्रतिष्ठा मुख्य रूप से प्रकृति और मानवीय कारकों पर निर्भर करती है। बिहार की हम बात करें, Bihar has become the first state to facilitate door step delivery of digital land records. Amir Subhani has been appointed as the new chief secretary of Bihar. Launched HIT COVID app इन्होंने लॉन्च किया है। वाल्मीकि नेशनल पार्क यहाँ पे सिचुएटेड है।
जो 33% रिजर्वेशन है गर्ल्स के लिए, इनके लिए यहाँ पे जो गवर्नमेंट है इन्होंने अनाउंस किया है मेडिकल और जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस के लिए। चीफ जस्टिस ऑफ बिहार ये है संजय करोल। 9 नंबर क्वेश्चन है, which state government has announced to develop 300 rural livelihood parks to improve the livelihood of rural poor families? ग्रामीण गरीब परिवारों की आजीविका में सुधार करने के लिए किस राज्य सरकार ने 300 ग्रामीण आजीविका पार्क विकसित करने की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये घोषणा की है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। ए इसका करेक्ट आंसर है। इस परियोजना का जो उद्देश्य है ये छत्तीसगढ़ राज्य में ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करना और गोथान को आजीविका का केंद्र बनाना है। इस कार्यक्रम के तहत प्रथम वर्ष में 300 ग्रामीण औद्योगिक पार्क बनाए जाएंगे। छत्तीसगढ़ में पहला ऐसा पार्क कांकेर जिले में बना है जिसका नाम गांधी ग्राम रखा गया है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो इसकी स्थापना 1 नवंबर 2000 को हुई थी। ये 26वां स्टेट बना था। कैपिटल है नया रायपुर, अटल नगर। चीफ मिनिस्टर यहाँ के हैं भूपेश बघेल। गवर्नर है अनुसुईया उइके। स्टेट एनिमल जो है यहाँ का वाइल्ड बफेलो है। स्टेट बर्ड है हील मैना। स्टेट ट्री है साल। 10 नंबर क्वेश्चन है, who has become the first Indian female wrestler to win a gold medal in the U20 World Wrestling Championship 2022 held in Sofia, Bulgaria? Bulgaria के सोफिया में आयोजित अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई है? तो ये बन गई है अंतिम पंघाल बन गई है। सी इसका करेक्ट आंसर है। हरियाणा के पहलवान अंतिम पंघाल ने शुक्रवार को कजाकिस्तान की एटलिन शंगायेवा पर 8-0 के साथ में अंडर 20 विश्व चैंपियन उपलब्धि हासिल करने वाली ये पहली भारतीय महिला पहलवान बनकर इतिहास इन्होंने रच दिया है। यू ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप जो सोफिया बुल्गारिया में हुई, हिसार जिला के भगाना गांव की रहने वाली 17 वर्षीय रूढ़िवादी पृष्ठभूमि से ये आती हैं। चलिए कल के जो एमसीक्यू हैं उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, मादक पदार्थों की तस्करी से जुड़ा भारत का पहला निदान नामक पोर्टल किस संस्थान ने लॉन्च किया है? तो ये नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा लॉन्च किया गया है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भारतीय रेलवे ने सुपर वासुकी नामक 6 इंजन और दो सौ पिचानवे डिब्बों वाली अब तक की सबसे भारी और सबसे लंबी मालगाड़ी कहां से कहां तक चलाई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये कोरबा छत्तीसगढ़ से नागपुर के राजनांदगांव तक चलाई गई है। ए इसका करेक्ट आंसर है।
थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सभी राज्य विभागों में खिलाड़ियों को दो परसेंट आरक्षण प्रदान करने की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये घोषणा की है तमिलनाडु, जो सॉरी कर्नाटका सरकार ने। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फोर नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को विकसित बनाने के लिए किस वर्ष तक पंच प्रण लक्ष्य हासिल करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है दो तक, बीस का करेक्ट आंसर होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव लाने के लिए खेती में ब्लॉकचेन तकनीक पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है झारखंड। ए इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, विकलांग और आर्थिक रूप से असक्षम बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो परियोजना है ये असम के अंदर शुरू हुई है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नए सचिव कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बने हैं राजेश वर्मा, बीस का करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, आतंकवाद से लड़ने के लिए नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की है? तो इसका करेक्ट आंसर है अमित शाह के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है, यूनियन होम मिनिस्टर ये हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है, स्पाइस जेट को पछाड़कर भारत की दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बनी है विस्तारा, बीस का करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने दही हांडी खेल को आधिकारिक रूप से एडवेंचर खेल का दर्जा देने की घोषणा की है? तो ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने की है, ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये था कल का study glows question. Dabur India limited के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मोहित बर्मन बन गए हैं, ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। भारतीय वायुसेना और किस देश की वायुसेना के बीच पहला द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास उदार शक्ति 2022 आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी, यहाँ जाकर आप ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आई होप आपको सेशन पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.